Hello friends, welcome to step forward classes. आज हम article 17 एंड article 18 के बारे में डिस्कस करेंगे। right to equality article 14 से लेके article 18 तक डील करी जाती है and article 17 and article 18 इसका बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट है। जैसा कि आपने एंशिएंट हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि हमारी वैदिक सोसाइटी में चार वर्णों में पूरी सोसाइटी को बांटा गया था। कुछ लोगों को ब्राह्मणिज्म का टैग मिला था, कुछ क्षत्रियास की कैटेगरी में थे, कुछ कुछ वैश्यास के टाइटल में थे और कुछ शूद्रास के टाइटल में थे। जैसे कि धीरे धीरे आते आते लेटर वैदिक पीरियड में ये डिफरेंस बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया और एक सेंस ऑफ अनटचेबिलिटी फील होने लगी। और ये यही जो कंसेप्ट था वो आगे बढ़ता गया गुप्ता पीरियड में, फिर लेटर ऑन लेटर ऑन आगे बढ़ता चला गया। हमारे मॉडर्न हिस्ट्री में जैसे आपने पढ़ा कि गांधी जी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया इस अनटचेबिलिटी को जड़ से हटाने के लिए। लेकिन फिर भी हम देखते हैं, हम हमारा Constitution नाइनटीन नाइनटीन फिफ्टी में बना। Constitution मेकर्स के मन में एक सबसे बड़ी शंका यही थी कि कैसे इस जो छुआछूत और कैसे ये अनटचेबिलिटी को हटाया जाए। तो आज का जो article 17 है ये उसी राइट से डील करता है। Article 17 डील करता है अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, मतलब किसी भी तरीके का छुआछूत जो हमारे पुराने ज़माने में या हमारी पुरानी सोसाइटी में चलता आ, आ रहा था उसको अब ख़त्म किया जाए। और हम ये सबसे पहले एक right to equality का ही पार्ट है, तो हमें Constitution मेकर्स के दिमाग में सबसे इम्पॉर्टेंट बात यही थी कि हमें इक्वालिटी को लाना है, हमें एक समानता को लाना है। और उस एक समानता को लाने के लिए ये ज़रूरी है कि लोगों के मन में ये जो शंका है कि ये जो छुआछूत की भावना है उसको कम करा जाए। और ये एक इंडिविजुअल, एक एक इंसान का एक राइट है कि वो वो इस अनटचेबिलिटी से मुक्त हो सके और अपनी लाइफ अपनी फुल डिग्निटी से और एक समानता से जी जी सके। इसी को इंश्योर करने के लिए इस हमारे फंडामेंटल राइट में article 17 को लाया गया। ये बताता है कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए ऑन कास्ट बेसिस, और यदि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन होता है तो वो एक पनिशेबल ऑफेंस है। हमारे Constitution में अनटचेबिलिटी जो वर्ड है वो क्लियरली नहीं मेंशन किया गया है कि अनटचेबिलिटी क्या है, लेकिन जैसे कि सिविल राइट एक्ट आया था 1955 में और उसको फर्दर रिफाइन करके एक नया एक्ट आया था S C S T act 1989 में, और इन्हीं एक्ट से जो जिन लोगों के साथ छुआछूत की भावना की जाती थी उन लोगों के राइट्स को इंश्योर किया गया। तो ये article 17 इस बारे में बताता है। अब हम बात करते हैं article 18 के बारे में। Article 18, अब हम ये देखेंगे कि article 18 किस तरीके से इक्वालिटी हमारी सोसाइटी में लाता है।
Article 18 बताता है अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स। अगर हमें लोगों को एक समान भाव से देखना है और हम लोगों, हमें लोगों को एक ही लेवल पे लाना है, तो ये ज़रूरी है कि जैसे पहले, पहले ज़माने में महाराज, महाराधिराज बहुत सारे टाइटल दिए जाते थे, इससे लोग अलग-अलग पता लग पाता था कि वो कौन से वर्ग के हैं। पर इससे तो क्लास बढ़ गई थी, इससे तो ज़्यादा से ज़्यादा इनइक्वालिटी हो रही थी। पर हमारा Constitution क्या कहता है? हमारा Constitution यही कहता है कि हमें तो इक्वालिटी लानी है। तो इसीलिए Article 18 बताता है कि किसी भी तरीके का टाइटल को अबॉलिश किया जाए। No title shall be conferred by the state. State कोई महाराज, महाराधिराज किसी भी तरीके का टाइटल किसी भी पर्सन को नहीं देगा। No citizen of India shall accept any title from any foreign state. किसी फॉरेन स्टेट से मिलता है तो वो भी नहीं लिया जाएगा। और कोई फॉरेनर हमारे इंडिया में काम करता है तो उसको पहले परमिशन लेनी पड़ेगी प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से, तभी वो कोई टाइटल ले सकता है। पर इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। वो एक्सेप्शंस क्या हैं? जैसे कि मिलिट्री जो टाइटल होते हैं, जैसे कि, अ, जनरल, मेजर, कर्नल, ये सारे टाइटल्स जो मिलिट्री, मिलिट्री फोर्सेस में चलते हैं, वो एक पद को अलग डिस्टिंग्विश कर रहे हैं, एक पद को दूसरे पद से अलग बता रहे हैं, तो ये टाइटल्स वैलिड हैं, इनको गलत नहीं कहा जाएगा। जैसे एकेडमिक डिस्टिंक्शंस होती हैं, जैसे कि लॉयर होते हैं या फिर डॉक्टर्स होते हैं, उनके आगे डॉक्टर लिखा जाता है, इंजीनियर्स के आगे लिखा जाता है, यह भी वैलिड है, इनको गलत नहीं माना जाएगा। हालांकि ये भी एक टाइटल है, लेकिन ये एक वैलिड टाइटल है जो हमारा Constitution, हमारा संविधान इसको वैलिड मानता है। Nobody is allowed to use Bharat Ratna और Padma Vibhushan with their name. जैसे कि हमारा स्टेट है वो हमारे को कई सारे जैसे पद्म विभूषण, विभूषण, पद्मश्री, बहुत ही यूनिक टाइटल से नवाजा जाता है लोगों को। वो इसीलिए नवाजा जाता है क्योंकि ये भारत के कुछ रत्न हैं, ये भारत के कुछ ऐसे इम्पॉर्टेंट, इम्पॉर्टेंट पीपल हैं जिन्होंने बहुत ही इम्पॉर्टेंट एरियाज़ में कुछ ना कुछ कंट्रीब्यूट किया है, तो ये उनको सराहने के लिए ही ये टाइटल दिए जाते हैं। तो ये टाइटल है तो अलग, इसको जिसको भी मिला वो औरों से तो अलग हुआ, लेकिन ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है जिसको अवार्ड मिल रहा है कि उसको ये टाइटल नाम के आगे ना ही अपने नाम के पीछे लगाने हैं। उनको ये टाइटल एक ऑनर में दिया जा रहा है एक, और इससे और भी लोग मोटिवेट होंगे और, और भी लोग इंस्पायर होंगे। पर ये ना ही आप नाम के आगे ना ही आप नाम के पीछे लगा सकते हैं। तो ये कुछ छोटे-छोटे से क्लॉजेस हैं Article 17 में और Article 18 में, जो दोनों ही दोनों right to equality को मेंटेन कर रहे हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही चैनल को subscribe कीजिए और comment कीजिए ताकि हम आपके लिए और वीडियो बनाते रहें। Thank you so much.